नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ धनु लगन व वृषभ राशि के लिए वर्ष 2023 का राशिफल। जो मेरे नए दर्शक हैं उनको मैं बता दूं कि धनु लगन व वृषभ राशि का क्या अर्थ है। यह आपकी लगन कुंडली है। इसके पहले भाव में नौ नंबर का अंक लिखा है, इसका अर्थ है आपका धनु लगन है। चंद्रमा छठे भाव में दो नंबर में बैठा है, इसका अर्थ है आपकी वृषभ राशि है। यानी आपका कॉम्बिनेशन अगर धनु लगन व वृषभ राशि का बनता है तो आप ये वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि वर्ष 2023 में जो चार बड़े ग्रह है, देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज और राहु और केतु जो राशि परिवर्तन कर रहे हैं, वो धनु लगन व वृषभ राशि से कितने पॉजिटिव हैं, कितने नेगेटिव हैं और उनके राशि परिवर्तन के आधार पर वर्ष 2023 में धनु लगन व वृषभ राशि का समय कैसा जाएगा। सबसे पहले हम धनु लगन से लेते हैं शनि महाराज को। वर्ष के आरंभ में वो मकर राशि में आपके दूसरे भाव में होंगे और 17 जनवरी 2023 को वो कुंभ राशि में आपके तीसरे भाव में आ जाएंगे। कहते हैं ज्योतिष में जब भी शनि महाराज लगन से या चंद्रमा से तीसरे, छठे या ग्यारहवें भाव में आते हैं तो वो शुभ फल देते हैं। तो धनु लगन में वो चंद्र लगन से तीसरे भाव में आ रहे हैं शनि महाराज 17 जनवरी 2023 से मार्च 2025 तक वो कुंभ राशि में आपके तीसरे भाव में रहेंगे, जो हर तरीके से आपके लिए पॉजिटिव होंगे। वर्ष के आरंभ में देवगुरु बृहस्पति मीन राशि में होंगे और 21 अप्रैल 2023 को वो पंचम भाव में चले जाएंगे मेष राशि में। और गुरु जो है वो दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का अच्छा फल देते हैं। तो इन भावों में से गुरु पंचम भाव में आ गए, उनकी लगन पर दृष्टि हो गई, उनकी लाभ भाव पर दृष्टि हो गई, उनकी भाग्य भाव पर दृष्टि हो गई, यानी गुरु भी पॉजिटिव हो गए। और अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक गुरु और राहु की पंचम भाव में युति रहेगी और अक्टूबर के बाद राहु राशि परिवर्तन करके आपके चौथे भाव में आ जाएंगे मीन राशि में और केतु छठे भाव, दशम भाव में। राहु क्योंकि वक्री गति के ग्रह हैं इसलिए मेष से मीन की तरफ जाएंगे, उल्टे उल्टे चलेंगे, क्योंकि वक्री गति के ग्रह हैं इसलिए पीछे की तरफ चलते हैं। तो वो मेष से मीन में जाएंगे, राहु चौथे और केतु दशम में हो जाएंगे। तो धनु लगन से हमारे शनि भी पॉजिटिव और गुरु भी पॉजिटिव। वृषभ राशि से बात करें तो वर्ष के आरंभ में शनि महाराज भाग्यभाव में होंगे और उसके बाद वो दशम में आ जाएंगे और वर्ष के आरंभ में देवगुरु बृहस्पति लाभ भाव में होंगे। तो वृषभ राशि के लिए अगर हम बात करें तो 21 अप्रैल 2023 तक वृषभ राशि के लिए काफी अच्छा समय है कि लाभेश गुरु सौ राशि के होंगे और एकादश भाव में होंगे जहां का अच्छा फल देते हैं। लेकिन 21 अप्रैल के बाद गुरु जो है द्वादश में चले जाएंगे, जहां वो राहु के संग युति कर लेंगे अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक। और अक्टूबर के बाद राहु राशि परिवर्तन करके मेष से मीन राशि में आपके लाभ भाव में आ जाएंगे।
तो ये हमने देखा कि धनु लगन व वृषभ राशि से ये ग्रहों का जो परिवर्तन हो रहा है, उसमें 17 जनवरी से धनु लगन से शनि पॉजिटिव हो रहे हैं 21 अप्रैल से गुरु पॉजिटिव हो रहे हैं और वृषभ राशि की बात करें तो वर्ष के आरंभ में देवगुरु बृहस्पति पॉजिटिव होंगे और उसके बाद हम उनको नेगेटिव कह सकते हैं। लेकिन आगे चलकर जब वो वक्री होंगे गुरु तो वो आपके लिए दोबारा फिर पॉजिटिव हो जाएँगे। लेकिन धनु लगन से ग्रह ज़्यादा पॉजिटिव है, वृषभ राशि से ग्रह उतने पॉजिटिव नहीं है। वृषभ राशि की स्टार्टिंग अच्छी है। तो अब हम देखते हैं इस, इन इन सब का सब समन्वय करते हैं तो इसका रिज़ल्ट क्या आता है। तो मेरे हिसाब से अगर हम सबसे पहले बात करें कैरियर की तो उन लोगों की जो जॉब की तलाश में थे, उनको जॉब मिलेगी कि नहीं मिलेगी इस वर्ष? जॉब मिलने के लिए शर्त है कि आपकी कुंडली में गुरु की, मंगल की, सूर्य की या बुध की दशा या अंतर्दशा चल रही हो। गुरु, मंगल, सूर्य व बुध की दशा या अंतर्दशा चल रही हो या किसी ऐसे ग्रह की दशा या अंतर्दशा चल रही हो जो धनु लगन में या तो सप्तम में बैठा हो या दशम में बैठा हो या उसकी दशमेश बुध के संग युति हो या दृष्टि संबंध हो। तो ऐसी स्थिति में आपको आप अगर जॉब नहीं है तो वर्ष 2023 में आपको जॉब मिल सकती है। आप अपनी वर्तमान जॉब को बदल सकते हैं और ये वर्ष ऐसा है कि जब आपकी प्रमोशन की भी संभावना बनती है। वर्ष के अंत में जाकर जो है, जब राहु और केतु का राशि परिवर्तन होगा, तब वर्ष के अंत में आपके ट्रांसफ़र की भी संभावना बनती है और साथ ही जो लोग विदेश जाना, यात्रा पे जाना चाहते हैं, वर्ष के अंत में उनके लिए भी समय आ रहा है विदेश यात्रा में जाने का। वृषभ राशि से इस वर्ष अप्रैल से गुरु जो है आपके बारहवें रहेंगे। गुरु जो है एक शुभ ग्रह हैं, जब वो बारहवें भाव से संबंध रखते हैं तो वो शुभ कार्यों में धन खर्च कराते हैं। तो बारहवें भाव का गुरु दो बातों का संकेत दे रहा है। एक तो या तो आपके घर में मांगलिक कार्य हो सकते हैं, किसी का ब्याह, शादी इस तरीके से, या बारहवां गुरु इस बात का संकेत दे रहा है कि वर्ष 2023 में आप प्रॉपर्टी में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, अपना मकान बनाने का विचार कर सकते हैं, बशर्ते आपकी कुंडली में गुरु की, शुक्र की या मंगल की दशा या अंतर्दशा चल रही है तो ये समय मकान बनाने के लिए आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो अपने संतान के लिए प्लान करना चाहते थे वो इस वर्ष संतान के लिए प्लान कर सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए पढ़ने का समय अच्छा है। मैं उन विद्यार्थियों से कहूँगी जो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं कि लग के पढ़ें, क्योंकि पंचम भाव से जो गुरु जैसे ग्रह का संबंध इस बात का संकेत दे रहा है, क्योंकि वृषभ राशि से गुरु वर्ष के आरंभ में आपके पंचम को देखेंगे और धनु लगन से गुरु फिर पंचम में आ जाएँगे, तो आपके लिए पढ़ने के लिए पूरे वर्ष अपॉर्चुनिटी अच्छी है। आप मन लगाकर पढ़ाई कीजिए तो कैरियर में आपको सफलता मिलेगी। जो अपने विवाह के लिए प्रयास कर रहे थे उनका इस वर्ष विवाह हो जाने की संभावना है। और महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको इस वर्ष मिलेगा भाग्य का साथ। भाग्य का साथ मिलने का अर्थ है कि हम जो मेहनत करेंगे उसका हमें रिज़ल्ट मिलेगा।
आप मेहनत करिए, मन लगाकर अपना काम करिए। इसके साथ साथ एक सावधानी की ज़रूरत है कि वृषभ राशि से अगर बात करें तो अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक गुरु और राहु की युति आपके बारहवें में रहेगी। यानी अप्रैल से अक्टूबर तक थोड़ा सा धनु लगन व वृषभ राशि के जातकों को सावधानी रखनी पड़ेगी। एक तो अप्रैल से अक्टूबर के बीच में काम की गति थोड़ी धीमी हो जाएगी, आप काम में किसी प्रकार की बाधा का अनुभव कर सकते हैं। और अगर आप वर्तमान में आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो उस कोर्ट केस में सावधानी रखिएगा, क्योंकि गुरु और राहु दोनों जो द्वादश में है, राहु बारहवां, राहु जो है कोर्ट केस में प्रॉब्लम देता है और गुरु जो है आपके छठे और आठवें भाव से संबंध बना रहे हैं, जो पुलिस केस में किसी प्रकार की परेशानी दे सकते हैं। तो इसलिए धनु लगन व वृषभ राशि के जातकों को अप्रैल से लेकर अक्टूबर 2023 के बीच में काम में सावधानी रखनी है, व्यापार में किसी प्रकार का जोखिम नहीं लेना, कार्यस्थल पर वाद विवाद से बचिएगा। आप हो सकता है कि अप्रैल से अक्टूबर के बीच में आपको काम की गति थोड़ी सी धीमी प्रतीत हो। तो मेरा मानना है कि आप धनु लगन और वृषभ राशि के जातक हैं तो वर्ष 2023 आपके लिए अट्ठावन परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। अट्ठावन परसेंटेज ये गोचर की है, ध्यान रखिएगा, मैं आपको गोचर बता रही हूँ। ये गोचर जब आपकी कुंडली की जन्म कुंडली की दशाओं से मिलेगा तो आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। और इस गोचर के बढ़िया रिजल्ट कब मिलेंगे? जब आपकी कुंडली में गुरु की, मंगल की, सूर्य की या बुध की दशा या अंतर्दशा चल रही होगी, तब आपको इसके रिजल्ट ज़्यादा बढ़िया मिलेंगे। क्योंकि कई बार दर्शक कमेंट कर देते हैं, नीचे लिख देते हैं कि हर कम कम्बिनेशन के नीचे कमेंट्स होते हैं दर्शकों के कि साहब हमारे संग तो ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। उसका रीजन है कि आपकी कुंडली में उस समय वो दशा ही नहीं चल रही होगी जिस दशा, जिसका मैंने आपको गोचर बताया था। क्योंकि गोचर अकेले कुछ नहीं कर सकता। अगर आपकी कुंडली में दशाएँ अच्छी चल रही हैं, गोचर चाहे नेगेटिव भी आ जाए तो भी आपका काम हो जाएगा, लेकिन गोचर बहुत शानदार आ जाए और दशाएँ नेगेटिव चल रही हैं तो वो गोचर आपका कोई मदद नहीं कर पाएगा, क्योंकि गोचर सबसे आखिर में देखा जाता है। आपके जीवन में किस वर्ष में कौन सी घटना घटनी है, इसका निर्धारण होगा कि आपकी जन्म कुंडली में दशाएँ कौन सी चल रही हैं। अगर आपकी कुंडली में सप्तमेश की दशा चल रही है तो विवाह हो सकता है, सप्तमेश और दशमेश की दशा चल रही है तो व्यापार में नौकरी लग सकती है, व्यापार में आगे बढ़ सकते हैं। धनेश और लाभेश की दशा चल रही है तो धन लाभ हो सकता है। यानी दशाएँ तय करती हैं कि आपके वर्ष में क्या घटनाएँ घटेंगी। उन दशाओं को जब गोचर मिल जाता है तो आपके कार्य की सिद्धि हो जाती है। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि धनु लगन और वृषभ राशि के लिए वर्ष 2023 अट्ठावन परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।